नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो बात करेंगे nifty bank nifty की, साथ साथ आने वाले ट्रेडिंग सेशन में बाजार में क्या पॉसिबिलिटीज लग रही है, क्या बाजार अपना नया लो टच करेगा, उसके बारे में डिस्कस करना चाहेंगे। तो वीडियो आज की काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आज का मैं आपको अपना प्रॉफिट एंड लॉस दिखा देता हूँ। आज का मेरा जो प्रॉफिट है वो है तीन हज़ार दो सौ अड़तीस। और आप बोलेंगे कि भाई तीन हज़ार दो सौ अड़तीस क्यों है, क्या रीज़न है? क्योंकि आपको पता है कि अभी जो फंड में काम कर रहे हैं वो पचास हज़ार के फंड से काम कर रहे हैं। तो आप रिटर्न्स पे जाएंगे तो उसके अकॉर्डिंगली अगर आप चेक करेंगे तो अच्छा खासा रिटर्न आज हमें देखने को मिला है। तो रीज़न क्या था, ये तीन हज़ार रुपये जो हमने कमाए हैं वो कैसे कमाए हैं, क्या क्या पैटर्न्स हमें यहाँ देखने को मिले थे, उसके बारे में डिस्कस करना चाहेंगे। बाकी अभी मैं कोई भी अपने ट्रेड्स जो है वो पब्लिक टेलीग्राम चैनल में पोस्ट नहीं कर रहा, सेबी की कुछ रिस्ट्रिक्शन है, कुछ रूल्स है, उनको फॉलो करते हुए। और काफ़ी लोगों के मैसेजेस भी आए थे कमेंट बॉक्स में, कल काफ़ी लोगों ने लिखा था भी भाई डालना स्टार्ट करो, तो माफ़ी चाहूँगा आपसे, ये सारी एक्टिविटीज़ नहीं कर पाएंगे। हाँ, मैं चार्ट जरूर सेंड करूँगा और चार्ट के हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि बाजार की डायरेक्शन क्या हो सकती है, बट उसके लिए आपको बेसिक Technical Analysis की नॉलेज होनी चाहिए, उसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पे bank nifty की। bank nifty का चार्ट आप अगर देख रहे हैं तो bank nifty का चार्ट मैं आपको दिखाना चाहूँगा। bank nifty का चार्ट अभी क्या कह रहा है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज बहुत ज़्यादा मूवमेंट बाजार में आज देखने को नहीं मिली, तो मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों कि आज बाजार में कोई खास मूवमेंट देखने को नहीं मिली, बट मार्केट में अगर मैं पाँच मिनट का चार्ट लगाऊँ bank nifty में, तो bank nifty में अपने एक ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन दिया है, यानी कि ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन आज देखने को मिला है। वो कैसे, वो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा। सारी लाइनें यहाँ पे मैं हटा देता हूँ और पाँच मिनट का चार्ट मैंने bank nifty का यहाँ पे लगा दिया है। और bank nifty क्या लग रहा है उसके बारे में डिस्कस करना चाहेंगे। तो अगर आप देखेंगे bank nifty जो है वो अपने इस ट्रेंड लाइन जो बनाई थी, जो मैंने इसका मैसेज भी आपको पब्लिक टेलीग्राम चैनल पे भेजा था, तो ये जो ट्रेंड लाइन थी दोस्तों उसका हमें ब्रेकडाउन यहाँ पे देखने को मिला है। और ट्रेंड लाइन का जो ब्रेकडाउन देखने को मिला था तो वहां से एक अच्छी खासी गिरावट हमें देखने को मिली थी। और ये मैसेज जो था हमने आपको टेलीग्राम चैनल पे भी कर दिया था और इस पे मैंने खुद भी ट्रेड बनाया था। मैं पूरे दिन शांत था, लास्ट में मैंने ट्रेड बनाया था और अपने ट्रेड को कैरी भी कर रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है आने वाले ट्रेडिंग सेशन में भी गिरावट हो सकती है, कल गैप डाउन भी हो सकता है। तो मैं अपनी जो पुट की पोजीशन है, जो चार पांच क्वांटिटी में लेके गया हूँ, तो वो उसको मैं होल्ड कर रहा हूँ कल के दिन के लिए। तो अब क्या लग रहा है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पाँच मिनट के चार्ट पे तो ब्रेकडाउन देखने को मिला है, बट अगर यहाँ पे पंद्रह मिनट का चार्ट भी देखते हैं तो पंद्रह मिनट के चार्ट पे भी जो ब्रेकडाउन है वो काफी अच्छे लेवल पे देखने को मिला है। एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हुआ है। और अगर आप रेंज देखेंगे, रेंज की अगर मैं बात करूं तो रेंज ये है कि ये हाई आज का हमें देखने को मिला था और हाई और ओपन जो था bank nifty का पूरी तरीके से सेम था। वहां से इंडिकेशन आ गई थी कि बाजार आज वीक होने वाला है। और मैंने पहले भी आपको बताया था दोस्तों, कल की वीडियो में बताया था कि आज चाहे बाजार गैप अप हुआ है, कल भी, भी शायद बाजार गैप अप हो, बट मुझे लग रहा है कि बाजार अपना जो पुराना एक बार लो है वो टेस्ट करने जरूर आएगा। अगर बाजार को तेज भी होना है, बुलिश भी रहना है, तो लो टेस्ट करने जरूर आएगा अपना, क्योंकि अभी बॉटम पे हमें कोई भी रिवर्सल का साइन नहीं मिला है किसी भी टाइम फ्रेम में, पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, तीस मिनट, एक घंटा, डेली किसी के चार्ट में भी देखने को नहीं मिला है। तो अभी ये जो ट्रेंड लाइन का हमें ब्रेकडाउन देखने को मिला तो मुझे लग रहा है कि ये गिरावट आगे जारी रह सकती है। इस वजह से मैंने जो पुट की पोजीशंस थी वो बनाई थी, तीन हज़ार का प्रॉफिट लिया, बट अभी भी मैंने बुक नहीं करा है, मैं उसे कैरी कर रहा हूं अगले दिन के लिए। अब ये बड़ा ब्रेकडाउन है दोस्तों, हो सकता है कि फर्स्ट टारगेट जो हमें देखने को मिले bank nifty में वो 42,400 के आसपास का भी हो सकता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ये जो रेंज है, अगर आप देखेंगे जो हाई बना है और यहाँ से जो ब्रेकडाउन हुआ है इसके बीच का जो डिफरेंस है वो मुझे लग रहा है कि एक बार bank nifty में आता हुआ दिखाई दे सकता है। दूसरी कंडीशन ये है कि अगर मार्केट में तेजी आती भी है, अगर मान लो बाजार में तेजी आती भी है तो बाइंग अपॉर्चुनिटी क्या हो सकती है उसके बारे में डिस्कस करना चाहूंगा दोस्तों। वो होगी 42,950 के ऊपर। अगर 42,950 के ऊपर bank nifty जाता है, उसके ऊपर काम करता है तो तेजी इसमें आ सकती है। मगर अगर कल बाजार इसी लेवल पे ओपन होता है या गैप डाउन होता है या इसी लेवल के आसपास भी ओपन होता है या थोड़ा सा बुलिश होकर फिर से नेगेटिव होता है, तो मुझे लग रहा है कि 42,400 का रेट भी बाजार में आ सकता है। तो ऊपर जाने के चांसेस होंगे 42,950 के ऊपर और नीचे मुझे लग रहा है कि 42,400 के आसपास bank nifty आता हुआ दिखाई दे रहा है। दूसरी जगह अगर आप देखेंगे तो उसी वजह से भी मैंने अपना ट्रेड बनाया था। अगर आप देखेंगे तो बहुत कम क्वांटिटी में मैंने ट्रेड करा था और इस ट्रेड में ही 6824 का प्रॉफिट हुआ था। ओवरऑल प्रॉफिट मेरा 3000 के आसपास है। कल की भी कुछ पोजीशंस थी और ये सारी चीज़ें मैं अब पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर लाइव पोस्ट नहीं कर रहा, बट हाँ मार्केट में जब एंड ऑफ मार्केट होगी, जब बाजार खत्म हो जाएगा या मैं जब वीडियो बनाऊंगा तब मैं अपनी पोजीशंस दिखा दूंगा। बट हाँ आपको पूरा सपोर्ट करूंगा अपने पब्लिक टेलीग्राम चैनल पर चार्ट के थ्रू। अब मैं bank nifty का चार्ट आपको दिखा देता हूं। bank nifty का चार्ट हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो bank nifty का, माफ़ कीजिएगा, nifty का चार्ट, nifty के चार्ट की मैं बात करूंगा, इसको थोड़ा सा मैं जूम करूंगा और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों कि ये bank nifty का एक ट्रेंड लाइन है और ये ट्रेंड लाइन जो है अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रही है। इसको आप राइजिंग वेज भी कह सकते हैं और इसके बारे में थोड़ा सा बताने के लिए मैं आपको यहाँ पे इस तरीके से ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। बाजार एक रेंज में चल रहा है, ठीक है, और रेंज का ब्रेकडाउन आज nifty में हो चुका है। एक बड़ी रेंज, बड़ी रेंज बनी थी, बाजार एक कंसोलिडेट, बाजार एक रेंज में चल रहा था, एक राइजिंग वेज बना रहा था और राइजिंग वेज का आज हमें ब्रेकडाउन देखने को मिला है। और ये जो ब्रेकडाउन देखने को मिला है दोस्तों वो 19,100 के नीचे देखने को मिला है। तो अगर हम इसको भी कैलकुलेट करके चलते हैं, अगर यहाँ पे 19,200 का हाई भी मान के चले, यहाँ पे अगर आप एग्जैक्टली आज का हाई चेक करते हैं तो आज का जो हाई बना है वो बना है उन्नीस तैंतीस रुपये का, मैं उन्नीस हज़ार दो सौ मान के चलता हूँ, और उन्नीस हज़ार एक सौ का दोस्तों ये सपोर्ट था। तो इसके बीच में भी जो डिफरेंस है दोस्तों वो भी हंड्रेड पॉइंट का है। तो मेरे हिसाब से जो एक बार उन्नीस हज़ार के आसपास nifty मेरे हिसाब से आना चाहिए, अगर ये, ये जो सस्टेन हुआ है, क्योंकि वॉल्यूम के साथ इसने ब्रेकडाउन दिया है फॉलिंग वेज को, राइजिंग वेज को, और ये जो ट्रेंड लाइन थी, ये जो ट्रेंड लाइन देख रहे हैं इसको भी पूरी तरीके से इसने ब्रेकडाउन दिया है। तो उन्नीस हज़ार के आसपास मुझे लगता है कि nifty आना चाहिए। तो मुझे लग रहा है कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको एक गिरावट देखने को मिल सकती है, चाहे वो गैप डाउन के साथ हो, चाहे वो लाइव मार्केट में चलती हुई मार्केट में आपको गिरावट देखने को मिले। बट दोस्तों आपको फिर से कहना चाहूँगा कि यहाँ पे मैं एक आपको अपनी राय रख रहा हूँ, बट हो सकता है कि अगर बाजार उन्नीस हज़ार एक सौ बीस रुपए के ऊपर ट्रेड कराता है, उन्नीस हज़ार एक सौ बीस के ऊपर ट्रेड कराता है, तो एक रिवर्सल भी आपको देखने को मिल सकता है। दोनों चीजें लेके चलिए, लग रहा है उन्नीस हज़ार, उन्नीस हज़ार तक nifty आ सकता है, बट उन्नीस हज़ार एक सौ बीस, एक सौ तीस के ऊपर सस्टेन करता है, थोड़ा काम कराता है, तो फिर से आपको उन्नीस हज़ार दो सौ का लेवल भी nifty को देखने को मिल सकता है। बट अगर आज की बात करें तो आज मुझे उन्नीस हज़ार का लेवल nifty में आता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे दोस्तों ये जितने भी मैसेजेस होते हैं, यहाँ पे मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे दिखा देता हूँ। मेरा जो टेलीग्राम चैनल है, पब्लिक टेलीग्राम चैनल है, हो सकता है शायद आपने ज्वाइन ना किया हो, तो मेरा पब्लिक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर करिएगा। यहाँ पे जैसे bank nifty का मैसेज था वो हमने यहाँ पे कर दिया था, जो ट्रायंगल का ब्रेकडाउन देखने को मिला था bank nifty में। इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो nifty मतलब इस ये जो जितने मैसेजेस होते हैं दोस्तों चार्ट से रिलेटेड, वो मैं डायरेक्टली क्या करता हूँ पब्लिक टेलीग्राम चैनल में पोस्ट कर देता हूँ। आज तो कम मैसेजेस हैं क्योंकि आज मार्केट कंसोलिडेट बहुत ज़्यादा था, कुछ देखने को नहीं मिल रहा था, बट ज़्यादातर केसेस में आपको हमारे ज़्यादातर मैसेजेस आपको देखने को मिलते हैं। दूसरी जगह मैं आपको कहना चाहूँगा दोस्तों कि ये जितनी भी चीज़ें हैं जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, उस अगर मैसेजेस को आप पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो हमारा कोर्स है Technical Analysis का, ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये सिर्फ सात हज़ार नौ सौ निन्यानवे का कोर्स है, जिसमें candlestick pattern, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का combination, demand supply psychology, price action बहुत ज़्यादा डिटेल में सिखाया जाता है। ये आपकी हेल्प करता है कि स्टॉक के सिलेक्शन के लिए कब बाय करना है, कब सेल करना है, क्या Stop Loss होना चाहिए, क्या टारगेट होना चाहिए, एक एक चीज़ बहुत ज़्यादा डिटेल में सिखाई जाती है इसमें। इसमें प्राइवेट टेलीग्राम चैनल मिलता है, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। जो लोग नए हैं, जो चार्ट को सीखना चाहते हैं, देखिए जो मैसेजेस हम कर रहे हैं चार्ट से रिलेटेड, उसको भी अगर आपको सीखना है तो दोस्तों ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। नए लोगों के लिए Technical Analysis बहुत बेटर है। बाकी इसके अलावा ऑप्शन और Option Strategy का कोर्स भी आपको हमारी तरफ से मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों अभी आज बहुत ज़्यादा कुछ बताने के लिए नहीं है, बट हाँ एक चीज़ है कि हमारा जो पब्लिक टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन जरूर करिएगा और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब भी कोई लाइव मार्केट में कुछ भी अपडेशन होगी, वो एनालिसिस, कोई टिप नहीं देते हम, जो एनालिसिस है वो हम वहाँ पे पोस्ट करेंगे। बाकी दोस्तों मैं आपको यही बोलूँगा कि आप सीखिए, बिना सीखे कुछ नहीं होने वाला।
आप डायरेक्टली आप ये चाहते हैं कि मेरे को कोई टिप दे दे, मैं उसके टिप पे काम कर लूँ, तो उसका आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला। तो मैं यही चाहूँगा कि आप खुद से सीखें Technical Analysis. अगर आप महीना डेढ़ महीना भी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आप बहुत अच्छे एनालिस्ट बन सकते हैं। बाकी जो हेल्प होगी वो मैं आपको पूरी तरीके से करना चाहूँगा। तो आशा करूँगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को आप सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।